दिग्गज अदाकारा मुमताज और दिवंगत अभिनेता शम्मी कपूर की मुलाकात फिल्म ब्रह्मचारी की शूटिंग के दौरान हुई थी, जो मुमताज के करियर का अहम मोड़ साबित हुई। मुमताज बॉलीवुड की बेहतरीन अभिनेत्रियों में से एक रही हैं। उन्होंने 60 से 70 के दशक में अपने खूबसूरत अंदाज से दर्शकों को अपना दीवाना बनाया। उस दौर में बच्चों बच्चों की जुबां पर उनका नाम था। महज 12 वर्ष की उम्र में उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा। अपनी छोटी बहन मलिका के साथ वह रोजाना स्टूडियो दर स्टूडियो भटकती और जैसा चाहे वैसा छोटा मोटा रोल मांगती थी। मुमताज की मां नाज और चाची नीलोफर पहले से फिल्मों में मौजूद थीं, लेकिन दोनों जूनियर आर्टिस्ट होने के नाते अपनी बेटियों की सिफारिश करने योग्य नहीं थीं। मुमताज ने जूनियर आर्टिस्ट से स्टार बनने का सपना अपने मन में संजोया था, जिसे उन्होंने सच कर दिखाया। सत्तर के दशक में उन्होंने स्टार की हैसियत प्राप्त कर ली। उस दौर के नामी सितारे जो कभी मुमताज का नाम सुनकर नाक भान सिकोड़ते थे, वे उनके साथ काम करने को लालायित रहने लगे थे। ऐसे सितारों में शम्मी कपूर, देवानंद, संजीव कुमार, जितेंद्र और शशि कपूर आदि शामिल हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर से 1974 तक इन दो कलाकारों ने सच्चा झूठ, अपना देश, दुश्मन, बंधन और रोटी जैसी शानदार फिल्में दी। यह ऐसा समय था जब हर अभिनेता मुमताज के साथ काम करना चाहता था। हद तो तब हुई जब शशि कपूर ने फिल्म चोर मचाए शोर 1974 के स्टारकास्ट में मुमताज का नाम न देखकर फिल्म ही छोड़ दी। मुमताज को नायिका बनाए जाने पर ही शशि ने इस फिल्म में काम करना स्वीकार किया। खबरों की माने तो मुमताज से शम्मी कपूर और जितेंद्र बेइंतहा प्यार करते थे, यहाँ तक कि वह शादी भी करना चाहते थे। एक इंटरव्यू के दौरान मुमताज ने इस बात का जिक्र भी किया था। मुमताज ने कहा था, मैं अपने आप को खुशनसीब समझती हूँ, ये लोग मुझसे शादी करना चाहते थे, मुझसे आकर्षण जरूर था, उससे ज्यादा कुछ नहीं। मुमताज जब 18 साल की थी तभी शम्मी कपूर ने उन्हें शादी के लिए प्रपोज कर दिया था। उस समय मुमताज भी शम्मी से प्यार करती थी। शम्मी चाहते थे कि मुमताज अपना फिल्मी करियर छोड़कर उनसे शादी कर लें, लेकिन मुमताज के इनकार के बाद शम्मी के साथ उनका अफेयर खत्म हो गया। शादी के बाद भी उनकी तीन फिल्में रिलीज हुई, जिनकी शूटिंग उन्होंने शादी से पहले ही पूरी कर ली थी। वहीं फिल्मों के ऑफर उन्हें शादी के बाद भी मिलते थे। उसके बाद साल 1955 में शम्मी ने गीता बाली से शादी कर ली। गीता भी एक एक्ट्रेस थी और दोनों की मुलाकात फिल्म कॉफी हाउस के सेट पर हुई थी। इसी दौरान दोनों एक दूसरे के करीब आए। शम्मी ने कई दफा गीता से पूछा, क्या तुम मुझसे प्यार करती हो? इस पर गीता हर बार ना कहती, लेकिन एक बार हाँ कह दिया। इसके बाद गीता ने कहा, चलो शादी करते हैं अभी। ये सुनकर शम्मी को समझ नहीं आया कि क्या करें। गीता ने कहा, जैसे जॉनी वॉकर ने की थी। इसके बाद वह जॉनी के पास गए और बोले, हमें प्यार हो गया है और शादी करना चाहते हैं। ये सुनने के बाद जॉनी बोले, मैं मुसलमान हूँ, मस्जिद जाकर शादी की थी और तुम दोनों मंदिर जाओ और शादी कर लो। उसके बाद दोनों मंदिर गए और शादी कर ली। उस वक्त शम्मी के पास गीता की मांग भरने के लिए सिंदूर तक नहीं था। ऐसे में गीता ने अपने बैग में से लिपस्टिक निकालकर दी, फिर शम्मी ने उनकी मांग भरी।